यह जो हैंसेट है 10,000 रुपे के या 15,000 रुपे के स्मार्फोन है उनकी तरह दिखता है लेकिन इसका जो प्राइजिंग है यह है अंडर रुपीस 7,000 यह अच्छुली एक इंट्री लेवल स्मार्फोन है टेक्नो मॉबाइल की तरफ से जब हम बजेट फ्रेंडली स्मार्फो इसमें जो फीचर दिया हुआ है एक तरह से वाव लेवल का है तो इस हैंसेट में तीन खास फीचर है पहला यह कि यह 90 हर्ट रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले के साथ में आता है जो कि आपको इस प्राइज सेग्मेंट में मिलता है वो भी डॉतिंग डिस्प्ले विध डिनमीक पोर्ट यह दिखे यह है डानमीग पोट जैसे आपल आईफोन पर आपको फीचर मिलता है वैसा ही फीचर यहां पर दिया हुआ है इस ऐसमें और दूसरी खास चीज इस स्मार्टफोन की यह है कि यह फिंगर प्रिंट सेंसर के साथ में आता है अब इस प्राइज म sensor यहां पर दिया हुआ है और जो तीसरा फीचर है यह डिफिनेटली आप में से काफी लोगों को impress करने वाला है यह जो फीचर है यह ज़ादा करके आपको mid premium segments या फिर premium segments के smart phones पर मिलता है in fact 10,000 से लेकर 20,000 के range में जो smart phones है उनमें भी फीचर काफी phones में जो brands है वो नहीं देते हैं और वो feature है speakers, dual speakers तो इस handset में आपको dual speakers मिलता है DTS sound support के साथ में और जो audio output है यह 400% louder है तो यह एक बहुत ही amazing smartphone है जो कि टेक्नो मुबाइल ने इंडिया में लाउच किया है इसका नाम है टेक्नो स्पाक गो 2024 प्राइजिंग अंडर रुपीस 7,000 चलिए ऐसे चेक करते हैं देखते रहें तो यह है टेक्नो स्पाक गो 2024 यह 6GB RAM के साथ में आता है जिसमें 3GB प्लस 3GB extra RAM है मतलब कि 3GB expandable RAM है बहुत ही बढ़िया स्टोरेज स्पेस के साथ में आता है 64GB और इसमें 5000 इमेज की बैटरी भी दिया हुआ है जैसे कि मैंने कहा स्टीरो स्पीकर के साथ में आता है डीटीएस सपोर्ट के साथ में चलिए इसकी अंबोक्सिंग करते हैं तो बॉक्स में आपको ये हैंसेट मिलने वाला है इसके ओपर ये फिल्म लगा हुआ है जिसपर जो की फीचर्स है उसके बार में जानकारी बहुत ही बढ़िया तरीके से दिया हुआ है 90Hz refresh rate वाला डिस्पले 64GB स्टोरेज, dual speakers, DTS support के साथ में इसमें side fingerprint sensor दिया हुआ है 5000 image की बैंटरी type C port के साथ में तो ये देखे जो handset है इस प्रकार का दिखता है इसका लुक से बहुत ये बढ़िया है वैसे इसके जो body है ये polycarbonate material से बनी हो ही है ये देखे ये कुछ booklets है ये 12 months की warranty के साथ में आता है एक silicon case box में दिया हुआ है transparent silicon case ये USB to type C cable ये है SIM tray ejector pin और ये 5 volts 2 amp का charger box में दिया हुआ है ये 10 watt का charger है handful काफी अच्छा है ये जो handset है काफी हाथ तक lightweight भी है और काफी देर तक आप इसे यूज कर पाएंगे इसमें triple slot दिया हुआ है आप दो nano SIM यूज कर सकते हैं वैसे जो handset है ये 4G support के साथ में आता है ये IPS display है और यहाँ पर जो default wallpaper है और जो interface है काफी बढ़िया है इस price में 6. 6.56 inches का display है HD plus resolution के साथ में आता है 90 hertz refresh rate support करता है display की quality pricing के साब से काफी अच्छी है और best यह है कि अगर आप मान लीचे जादा वीडियो जिखते हैं तो आपको stereo effects मिलने वाला है इस पर जो audio experience है वो एक अग ही level कि होती है with stereo speakers और यह आपको under Rs.7,000 price tag में मिल रहा है segment first smartphone है जो की इस feature के साथ में आता है इस price में यह IPX2 rating के साथ में आता है splash resistant है इसमें एक और unique feature है dynamic port और इसे मैंने enable किया हुआ है यह दिखें मैं जैसे ही charging के लिए इसे plug-in करता हूँ और यहाँ पर इस प्रकार का animation देखने को मिल रहा है अब इस प्रकार को animation है आपको Apple के devices पर initially आया था dynamic island करके तो यह जो feature है आपको इस price में मतलब की under 7,000 रुपीज का यह जो phone है spark go 2024 इसमें मिल रहा है rear side पर 13MP dual AI camera setup दिया हुआ है dual flashlight के साथ में आता है और जो front selfie camera है वो 8MP का है जो front camera है उसके लिए भी front LED flash दिया हुआ है यह है camera का interface, portrait mode है जहांपर जो background है वो blur होता है और यह दिखें यह सारे options available है, slow motion का भी option दिया हुआ है, short videos भी आप create कर वाएंगे और यहाँ पर beauty mode है इसमें 1X or 2X का option दिया हुआ हुआ है, AI cam option है जहांपर अगें 1X or 2X का option दिया हुआ है, यह HDR mode के साथ में भी आता है और filters का भी option दिया हुआ है, आप videos maximum 1080p at 30 fps में shoot कर पाएंगे और यह है short video का option, और interestingly short videos में आपको यह देखें, यह सारे options मिलके हैं, तो आप basically recording कर सकते हैं और यह देखें, इस परकार से यह recording कर रहा है, मैं ऐसे play क करता हूँ, यह देखें, तो इस परकार के amazing videos भी आप इसके साथ में create कर पाएंगे, यह कुछ samples है, जो कि मैंने इस smartphone के साथ में shoot किया हुआ है, यह है कुछ outdoor portrait shots, और यहाँ पर जो background है थोड़ा सा blown out हो गया है, लेकिन काफी बढ़िया काम किया है इसने, और जो edge detection है, वो भ पर यह देखने के कोशिश करेंगे, जूम इन करेंगे, तो clarity आपको इतने नहीं मिलने वाली है, यह है मेरा portrait shot, अच्छे lighting condition में, काफी बढ़िया फोटो यह शूट करता है, और यह है low light shot, यहाँ पर मैंने जो super night mode है, इसे यूज किया है, और surprisingly, जो shot है, काफी अच्छा है, इन में आपको सब कुछ तो नहीं मिलने वाला है, कुछ ना कुछ compromises होती है, लेकिन, overall, आपको यह दिखना है कि, यह value for money product है यह नहीं, और यह definitely value for money product है, जो main features है, जो की ज़्यादा करके users चाते हैं, वो इसमें दिया हुआ है, और जहां तक performance का सावाल है, काफी अच्छा ह इस प्राइस में, यह है इसका specifications, Android 13 रन कर रहा है, और इसमें 3GB RAM है, 3GB expandable RAM है, Memfusion Technology उसके जो की तरह से virtual RAM है, जो कुछ तक जो system performance है से improve करता है, और 64GB massive storage space इसमें दिया हुआ है, यह वारंटी का option यहां पर दिया हुआ हुआ है, आप यहां से वारंटी को activate कर सकते हैं, इसमे Unisock T606 processor उसके गया है, इसका performance कैसा है, चलिए जो game है, यह खेल के देखते हैं, अब यह जो chipset है, यह इतना ज्यादा powerful नहीं है, लेकिन आप इस पर इस प्रकार के high-end games खेल पाएंगे, देख सकते हैं कि यह lag कर रहा है, occasionally यह lag करेगा, लेकिन यह जो game है, यह label है, यह देख अगर मिलता है, तो फिर जो features दिया हुआ है, वो नहीं मिले वाला है, तो ultimately आपको decide करना है, आपको requirement है, उसके हिसाब से, वैसे इसमें जो stereo speakers दिया हुआ है, उसके कारण जो gaming experience है, यह भी काफी हद तक enhance हो जाता है, दोस्तों इस वक्त मैं outdoor हूँ और इस handset का speaker test है, वो करते क्योंकि इसका speaker है, काफी loud है, तो अब मैं यह audio play कर रहा हूँ, background में थोड़ी बहुत आवाजे है, जो volume है, यह almost मैंने 50% पर रखा हुआ है, मैं इस वक्त कार में हूँ और कार का जो engine है, इसे on करता हूँ, और जो AC है, उसे भी on करता हूँ, जो sound है, यह काफी जादा आने वाला है, तो ऐसे environment में इसका जो audio है, किस प्रकार से काम करता है, अब इस आवाज है काफी low है, क्योंकि मैंने volume low पर रखा हुआ है, volume को मैं increase करता हूँ, अब volume full पर है, इसमें 5000 mAh की battery है, जो कि आपको आसानी से up to one and a half to two days का battery life दे सकता है, अफकोस 10 watt charging support के साथ में आता है, जो कि इतना fast नहीं है, लेकिन अब इस price में आपको जो अन्य features मिल रहे हैं, वो काफी अच्छे हैं, और जैसे कि मैंने कहा कुछ ने कुछ कमिया रहेगी, तो वो आपको adjustments करना पड़ेगा, तो अगर आपको budget कम है, यह एक बहुत ही बढ़ बहुत ही बढ़िया pricing है, और यह Xiaomi का जो Redmi A2 है, Samsung का M04, Poco C55, Lava UR2 और Nokia C22 को टकर दे रहा है, ना सिर्फ pricing के मामले में बलकि features के मामले में भी, अगर आप यह product खरीदना चाहते हैं, link मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, देखते रहे हैं